Hello friends, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार यूट्यूब चैनल fresher classes में। तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो सेशन है वो English पे, English का practice set number model paper है आपका सेवन या एट होगा, ठीक ना। तो देख लीजिएगा, तो सेवन एट है। और आपका आज फेस्टिवल है मकर संक्रांति, तो आप सभी को मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं मकर संक्रांति का। और चलते हैं तो पढ़ाई भी जारी रखते हैं, क्योंकि आपका आने वाले जो दिनों में Bihar Deled दो हज़ार चौबीस का फॉर्म आने वाला है, तो उनकी तैयारी में लगे रहना है और फेस्टिवल भी मनाना है, लेकिन तैयारी नहीं छोड़ना है, क्योंकि हम लोग का एक ही एम है गवर्नमेंट कॉलेज में अपना अपना एक सीट पक्का करना। तो चलते हैं क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। In the following question out of the four alternatives select the alternative which best expresses the meaning of idiom phrase. आपको ये जो क्वेश्चन है आपका किस पे बेस्ड है, आपका इडियम फ्रेज पे है। तो जैसे बोल रहा है to to bite the bullet, इसका आपको HINDI अगर आ जाए, पता चल जाए, थोड़ा सा HINDI मतलब पता हो तो आप इसका चारों ऑप्शन में अर्थ खोज सकते हो। तो टू बाइट द बुलेट का मतलब होता है कोई कोई मुश्किल काम करना जिसे करने में पहले हिचकिचाहट रही हो। क्या बोल रहा है, कोई मुश्किल काम करना जिसे करने में पहले हिचकिचाहट रही हो। होता है ना कि कोई काम हम नया नया स्टार्ट करने जाते हैं तो हमें हमारे मन में क्या होता है कि हिचकिचाहट होती है। तो यही अर्थ निकल रहा है टू बाइट द बुलेट का। तो इस चारों ऑप्शन में किसका निकल रहा है, हेट्रेड। हेट्रेड मतलब क्या होता है, नफरत करना। तो ऐसा तो कुछ नफरत थोड़ी होता है। To punish someone one who has later found, नहीं, पनिश का भी मतलब नहीं आ रहा है। टू प्रिवेंट, बचाने का भी, प्रिवेंट मतलब क्या, बचाना, बचाने का भी सेंस नहीं आ रहा है। हाँ, ये आ रहा है to do something difficult that one has been, to do something difficult that one that one has been hesitating over, है ना। तो हेजिटेट मतलब वो आ रहा है ना कि हिचकिचाहट, तो हेजिटेट का मतलब होता है हिचकिचाहट। तो ऑप्शन आपका बी राइट हो गया, ठीक है ना। आगे बढ़ जाते हैं। In the following question out of the four alternatives, आपका जो दिया हुआ क्वेश्चन है उसमें से आपको चार ऑप्शन दिए गए, ठीक है। सिलेक्ट द अल्टरनेटिव, आपको उस क्वेश्चन उस ऑप्शन को चूज करना है which is the best substitute for the phrase. जो आपका जो ये जो फ्रेज दिया हुआ है इसमें एकदम सुटेबल बैठता हो, ठीक ना, ये कहने का मतलब है। तो क्या बोल रहा है देखते हैं, to shut a door, window और लिड फोर्सफुली एंड लाउडली। कहने का मतलब यहाँ पर हो गया क्या, धड़ाके से दरवाज़ा खिड़की बंद करना। इसका इसका HINDI देखोगे ये पूरा फ्रेज का, तो इसका पूरा HINDI क्या है, धड़ाके से दरवाज़ा या खिड़की बंद करना, ठीक ना। ये अर्थ निकल के आ रहा है, to shout to shut a door, window और लिड फोर्सफुली एंड लाउडली, धड़ाके से दरवाज़ा खिड़की बंद करना। तो इसका क्या निकल जाएगा, इस चारों में से देखते हैं इसका एक सब्सटीट्यूट क्या निकल के आएगा। तो इसका आता है, इसका सेम अर्थ आपको निकल के आ रहा है ऑप्शन डी से, टू स्लेम। टू स्लेम का भी मतलब होता है धड़ा धड़ाके से दरवाज़ा खिड़की बंद करना। तो आपका ऑप्शन डी राइट हो गया। और अदर ऑप्शन का अगर अर्थ हम समझने चले तो देखिए C L A M, calm का मतलब क्या होता है, शांत, ठीक है। और S T R I K strike का मतलब क्या होता है, प्रहार करना, ठीक ना। और शूटर, शूटर का मतलब क्या होता है, S H U double T E R, shutter का अर्थ होता है बंद करना। शूटर, शटर है, शटर, शटर का मतलब क्या होता है, बंद करना। तो आपका इस तरह से आपका ऑप्शन डी राइट हो गया, ठीक ना। आगे बढ़ते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स दिख रहा है, select the most appropriate, appropriate मतलब suitable word to fill in the blanks. आपको खाली जगह में सही ऑप्शन ढूंढ कर भरना, ठीक ना। जैसे dinosaurs are an dash species now, क्या अर्थ निकल के आ रहा है, जो डायनासोर्स हैं, डायनासोर्स डायनासोर्स अब अब जो प्रजाति है, डायनासोर्स जो प्रजाति है अब क्या हो चुकी है, विलुप्त हो चुकी है, विलुप्त ही होगा। यहाँ पर जो HINDI अच्छा बैठ रहा है हमारा, वो किसका बैठ रहा है, विलुप्त हो चुकी है। जो डायनासोर की प्रजाति है अब क्या हो चुकी है, विलुप्त हो चुकी है। तो विलुप्त का इस इस सब में चारों ऑप्शन में विलुप्त का हमको अगर English word meaning, English word अगर मालूम होगा तो हम इस तरह के fill in fill in the blanks को भर सकते हैं। तो देख लेते हैं, सबका अर्थ समझ लेते हैं। जैसे E X T I N C T, extinct का मतलब क्या होता है, लुप्त। देखिए पहला ही ऑप्शन निकल गया लुप्त, तो विलुप्त मतलब लुप्त ही, तो ऑप्शन ए यहाँ से तो राइट हो गया। और अदर का जान लेते हैं, अदर ऑप्शन का HINDI अर्थ एंटिक। एंटिक का मतलब क्या होता है? प्राचीन। और एंशिएंट का भी अर्थ क्या होता है? प्राचीन। और एगो ओल्ड का मतलब क्या होता है? एगो ओल्ड का मतलब होता है सदियों पुराना, सदियों पुराना। तो यहाँ तो लुप्त हो गया है डायनासोर का जो प्रजाति है, अब क्या हो चुका है? लुप्त हो चुका है। तो यहाँ पर बढ़ाएगा आपका एक्सटिंक्ट, ठीक ना। तो आपका ऑप्शन ए राइट हो गया। आगे बढ़ते हैं। Select the most appropriate option to fill in the blanks. आपको खाली जगह में सही ऑप्शन चूज करके भरना है, ठीक ना। तो क्या है? द बेबी बर्ड्स मतलब चिड़िया का बच्चा, was dash by its mother. जो चिड़िया का बच्चा है, क्या बोल रहा है? जो पक्षी के बच्चे हैं या चिड़िया के बच्चे को उसकी माँ ने, इट्स मदर मतलब को उसकी माँ ने डैश दिया था, क्या कर दिया था? तो यहाँ पर जो चिड़िया की माँ है, मतलब चिड़ी मतलब जो बच पक्षी के जो बच्चे हैं उसकी माँ ने उसे डैश किया था, क्या किया था? तो देख लेते हैं, इसमें आपका चारों ऑप्शन का English वर्ड मीनिंग का अर्थ आना चाहिए तभी यहाँ पर भराएगा। तो पहले वर्ड मीनिंग देख लेते हैं। T T H R O W N, thrown. Thrown का क्या मतलब होता है? फेंक देना। तो जो चिड़िया के बच्चे थे उसकी माँ ने उसे क्या किया था? फेंक दिया था। और देखते हैं आगे, R E N O U N C E D, renounced. Renounced का मतलब होता है त्याग, त्याग, त्याग देना, ठीक है। और A B A N D O N E D, abandoned का मतलब क्या होता है? छोड़ा। एबंडेंट का मतलब छोड़ा, छोड़ देना या छोड़ा। और सैक्रिफाइस्ड का मतलब क्या होता है? यहाँ पर ये होगा, सैक्रिफाइस्ड का मतलब होता है बलिदान। तो कौन सा आपको लग रहा है कि कौन सा अर्थ सूटेबल बैठेगा इसमें? द बेबी बर्ड मतलब पक्षी के बच्चे को उसकी माँ ने, को उसकी माँ ने क्या किया था? त्याग दिया था या छोड़ दिया था। त्याग दिया था ज़्यादा अच्छा होगा। तो त्याग देने का क्या है यहाँ पर है? रिनाउंस। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा?
त्याग दिया था या छोड़ दिया था, छोड़ दिया था, छोड़ दिया था। आपका ऑप्शन सही रहेगा छोड़ दिया था, तो आपका एबंडेंस हो जाएगा ऑप्शन ए राइट, ठीक ना। त्यागना तो चिड़िया के बच्चों छोड़ दिया था ज़्यादा सुटेबल होगा, तो आपका option D option C right हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। Select the option that mean the same as the given idioms. आपको फिर से इडियम दिया गया है और उसका चार ऑप्शन दिए गए हैं, सेम अर्थ मिलता जुलता जो अर्थ होगा वो इडियम से जो मिल रहा होगा वो उसका आंसर हो जाएगा। तो स्टोन थ्रो अवे का मतलब क्या होता है? बहुत पास, इसका मतलब होता है बहुत पास। तो देख लेते हैं इस सारे ऑप्शन में किसका अर्थ निकल रहा है, बहुत पास। वेरी फार अवे, फार का मतलब होता है दूर, फार का मतलब क्या होता है दूर, तो ये तो होगा नहीं। At a short distance, short बहुत पास, तो शॉर्ट डिस्टेंस है ना, शॉर्ट डिस्टेंस मतलब छोटे डिस्टेंस, तो आपका ऑप्शन बी सही लग रहा है। मैनी माइल्स गलत, एट अ रिमोट लोकेशन नहीं, तो ऑप्शन बी आपका राइट हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। फिल इन द ब्लैंक्स भरना है विथ अप्रोप्रिएट ऑप्शन, आपको सही ऑप्शन के साथ आपको फिल इन द ब्लैंक्स भरना है। जैसे she was greatly dash by the nightmare she had, इसका मतलब क्या हो गया, वह अपने बुरे, वह मतलब लड़की है, वह अपने बुरे सपने से बहुत डैश थी, सपने से ग्रेटली मतलब बहुत, वह अपने बुरे सपने से डैश थी, क्या थी, तो चारों ऑप्शन आना चाहिए, उसका अर्थ आना चाहिए तभी हो जाएगा। तो क्या थी अपने बुरे सपने से वो क्या थी, तो देख ले T R E M B L E D, trembled का HINDI क्या होता है, कांपना या घबराना, ठीक है ना। और पर टर्बेड, परटुर्बेड का मतलब होता है, पर टर्बेड का मतलब होता है परेशान। और D R E A D E D, dread का मतलब होता है खूंखार। और F E A R E D, feared का मतलब होता है डर, ठीक ना। तो वह अपने, वह अपने नाइटमेयर का मतलब क्या होता है, सपना, तो वह अपने सपने से, वह अपने बुरे सपने से, ठीक ना, वह अपने बुरे से ग्रेटली, वह अपने बुरे सपने से डैश थी, क्या थी, परेशान थी, क्या थी, परेशान थी। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, ठीक ना। तो देखिए आपको वर्ड मीनिंग आना चाहिए तभी होगा, फिल इन द ब्लैंक्स भरा पाएगा, क्योंकि आपको अधिकतर वर्ड मीनिंग पे फिल इन द ब्लैंक्स दिया जाता है, ठीक ना।
तो मेहनत थोड़ा करिए, आपके लिए मैं इसलिए वर्ड मीनिंग का अदर ऑप्शन भी लेकर आता हूँ कि आप उससे याद करोगे तो आपको वर्ड मीनिंग ठोस आ जाएगा, तो जिससे कि आपका वह फिल इन द ब्लैंक्स भरने में बहुत ही हेल्प होगा। तो आप तैयारी करते रहिए। Select the correct passive form of the given sentence, ठीक है, जो आपका आपको जो है select the correct passive form, आपको पैसिव फॉर्म सही पैसिव फॉर्म सेलेक्ट करना है। ये चार ऑप्शन है उसमें से, और ये आपका गिवन सेंटेंस ये वाला है, ठीक है ना। तो देख लेते हैं एक्टिव से पैसिव, तो ये इसका मतलब ये किस में है, एक्टिव वॉइस में है, तो इसका आपको पैसिव ढूंढना है। तो क्या बोल रहा है, पहले एक्टिव वॉइस का टेंस ढूंढ लेते हैं हम लोग। तो टेंस कौन सा है, the disaster management team rescued, rescued है मतलब we to है, we to है इसका मतलब ये सिंपल पास्ट टेंस में है, ठीक है ना। अब इससे अगर हम पैसिव बनाने जाएंगे तो पैसिव का जो टेंस होगा वो भी क्या रहेगा, सेम सिंपल पास्ट टेंस रहेगा, क्योंकि हम जानते हैं कि एक्टिव से पैसिव या पैसिव से एक्टिव बनाते हैं तो उसमें टेंस का कोई भी बदलाव नहीं होता है, टेंस नहीं बदलता है। सिर्फ इसका फॉर्मेट क्या हो जाएगा, इसमें subject plus was were plus V three आ जाएगा, अब प्लस बाय प्लस ऑब्जेक्ट आ जाएगा। तो ऐसा देख लेते हैं वाज वेयर किस में लगा हुआ है, तो ऑप्शन यहाँ पर वेयर है तो ये हो जाएगा। आर टेंस चेंज होगा नहीं, आर किसको रिप्रेजेंट करेगा, प्रेजेंट टेंस को, तो प्रेजेंट तो कभी होगा नहीं। टेंस अगर पास्ट, एक्टिव वॉइस अगर पास्ट में है हमारा तो पैसिव वॉइस हमारा प्रेजेंट नहीं जा सकता, तो ऑप्शन बी गलत। आर यहाँ भी है, सी भी गलत, have been present बताता है, डी भी गलत। जो ऑप्शन बचा हमारा वो हमारा आंसर हो जाएगा, तो राइट आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है ना, समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं, select the correct indirect form of the given sentence. आपको नरेशन दिया हुआ है, ठीक है ना, ये आपको डायरेक्ट स्पीच दिया हुआ है, डायरेक्ट स्पीच को इनडायरेक्ट स्पीच में बदलना है, जिसको आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो डायरेक्ट स्पीच का टेंस देख लेते हैं। तो I have, I like having South Indian breakfast said Arun to the receptionist. Receptionist मतलब अरुण जो है, मान लीजिए कोई होटल गया, वहाँ पर रिसेप्शनिस्ट को ये बोल रहा है कि I like having South Indian breakfast, मुझे मतलब ब्रेकफास्ट, साउथ इंडियन ब्रेकफास्ट मुझे करना पसंद है, ठीक ना। तो ये तो यहाँ से डायरेक्ट स्पीच का जो रिपोर्टिंग वर्ब है वो सेड से पता चल रहा है ये किस में है, पास्ट टेंस में है, और नरेशन में हमारा टेंस बदलता है, ठीक ना, ये याद रखना है। तो देखिए क्या हो जाएगा इसका? Arun is telling the recipient. Arun, अब देखिए सेड है तो सेड जब भी सेड होता है और वो पास्ट टेंस में हो तो सेड किस में बदलता है? टोल्ड में बदलता है, ठीक ना। तो यहाँ टेलिंग होगा तो ये गलत हो गया। Arun told, Arun told, Arun tells, ये भी गलत। अब दो गो टोल्ड वाला है तो टोल्ड पे कहानी चलेगा। तो देखते हैं अरुण टोल्ड द रेसिपेंट, यहाँ तक सही है। अरुण टोल्ड द रेसिपेंट यहाँ तक सही है। डैट, डैट दोनों में है, ही, ही दोनों में है। लाइक्ड, विल आ गया, विल कहीं से भी नहीं आएगा। देखिए यहाँ पर अगर लाइक हैविंग है तो फ्यूचर कैसे चला जाएगा, फ्यूचर जाएगा नहीं, तो ये भी गलत। तो आपका ऑप्शन जो बचा वो आपका राइट आंसर हो जाएगा, तो ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, देखिए नरेशन और वॉइस बनाने का सबसे अच्छा तरीका है ऑप्शन से आपको खेलने आना चाहिए। अगर ऑप्शन से आप छांटना सीख जाओगे तो आप आंसर तक जल्दी पहुंच जाओगे, ठीक है ना। <clears throat> तो मैं देखो कैसे पहुंचा कि डायरेक्ट स्पीच का रिपोर्टिंग वर्ब चेक किया पास्ट टेंस में, तो सेड किस में बदलना चाहिए, टोल्ड में। तो टोल्ड में बदलता है, ये नियम कहता है। तो हमारा टोल्ड दो ही ऑप्शन में था, तो उसमें भी देखे और जाके आगे देखे कि ही लाइक्ड हैविंग होगा, क्योंकि पास्ट है तो लाइक का भी टू होना चाहिए था ना, क्योंकि ये प्रेजेंट में था ये, तो उसका भी टू होना चाहिए। यहाँ विल आ गया, फ्यूचर तो होगा नहीं कभी भी, तो भी टू आ गया, पास्ट होगा, प्रेजेंट से पास्ट होगा, तो पास्ट वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं, select the most appropriate option to fill in the blanks. आपको खाली जगह में सही ऑप्शन चूज करना है चारों ऑप्शन में से, ठीक है। तो देखिए Shekhar Gupta is one of the dash journalist of India. क्या बोला कि शेखर गुप्ता भारत के, शेखर गुप्ता भारत के प्रथ, भारत के डैश पत्रकारों, जर्नलिस्ट मतलब पत्रकार में से एक हैं, एक हैं, वन ऑफ द मतलब एक है। तो शेखर गुप्ता जो है भारत के पत्रकारों में से एक है। तो कैसा पत्रकारों में से एक है, तो इसके लिए आपको क्या होना चाहिए, यहाँ तो कोई भी टेंस वॉइस किसी का भी काम नहीं है। यहाँ पर आपको English वर्ड का HINDI अर्थ मालूम होगा तो आप भर दोगे। तो देख लेते हैं सबका HINDI अर्थ, जैसे एक्सपोनेंट, एक्सपोनेंट का मतलब क्या होता है HINDI में, प्रतिपादक। और देख लेते हैं पर्टिनेंट का मतलब क्या होता है, उचित। और देखते हैं इमिनेंट का मतलब क्या होता है, प्रतिष्ठित। और एक और बच रहा है इमिनेंट का मतलब देख लेते हैं, आसन, ठीक है। तो आपको क्या लग रहा है कि जो शेखर गुप्ता जो है भारत के पत्रकारों में से एक हैं, तो कैसे पत्रकारों पत्रकारों में से, तो प्रतिष्ठित पत्रकारों में से, तो प्रतिष्ठित का English क्या होता है, इमिनेंट। तो आपका ऑप्शन सी राइट हो गया। आगे बढ़ते हैं। The short pau the shortest pause is represented by. आप किसी भी सेंटेंस में लिख रहे हैं और उसको थोड़ा सा के लिए पाउस करना चाहते हैं, पाउस मतलब क्या, उसको थोड़े सा रोकना चाहते हैं सेंटेंस को, तो किसका यूज करते हैं। और किसी सेंटेंस को अगर हम लंबे समय तक रोकना चाहते हैं तो उसका फुल स्टॉप का यूज करते हैं, लेकिन छोटे समय के लिए रोकना चाहें तो हम क्या करते हैं, सेंटेंस में कॉमा लगाते हैं, हाइपन नहीं लगाते हैं, कॉलन नहीं लगाते हैं, सेमी कॉलन, कॉमा क्या लगाते हैं, कॉमा क्या लगाते हैं, कॉमा। तो ऑप्शन ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। Pick out the non finite verb in the given sentence. आपको नॉन फिनाइट वर्ब खोजना है दिए हुए सेंटेंस में, तो क्या हो जाएगा, वी प्रैक्टिस मेडिटेशन. अब नॉन फिनाइट वर्ब तो आप लोग को मैंने बहुत बार बता दिया कि ये तीन तरह के होते हैं। कौन कौन होते हैं, एक जीरेंड होते हैं जो क्या होता है, वर्ब प्लस आईएनजी होता है, और ये सेंटेंस में एज अ वर्क करता है नाउन में। जो नाउन होगा तो ये सब्जेक्ट होगा सेंटेंस का, या नहीं तो ऑब्जेक्ट होगा। एक होता है आपका पार्टिसिपल, ये क्या होता है, इसका फॉर्मेट होता है वर्ब प्लस आईएनजी और वर्ब प्लस ईडी। तो ये होता है आपका प्रेजेंट प्रेजेंट पार्टिसिपल और ये होता है आपका पास्ट पार्टिसिपल, ठीक है ना। और ये सेंटेंस में कैसे वर्क करता है, तो एडजेक्टिव की तरह वर्क करता है। एक होता है आपका इन्फिनिटिव। इन्फिनिटिव जो होता है ये आपका क्या होता है, इसका फॉर्मेट क्या होता है, इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, तो टू प्लस we one होता है, जो सेंटेंस में कम करता है नाउन की तरह। ये नहीं तो सेंटेंस का सब्जेक्ट होगा, नहीं तो ऑब्जेक्ट होगा, यही होगा। ये थ्योरी मैं हमेशा देते आ रहा हूँ। तो अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आपको नॉन फिनाइट वर्ब खोजना है। तो we practice meditation to liberate, देखिए टू लिबरेट दिख रहा है, चलिए यहाँ रख लेते हैं। Our self from the burden of craving and ignorance. एक यहाँ दिख रहा है क्रेविंग मतलब C R A V I, verb plus I N G है, ऑफ, ऑफ प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद कौन आता है, नाउन आता है, तो ये नाउन है, तो नाउन हमारा तो इन्फिनेटिव वाला एक नाउन होता है, या नहीं तो जीरेंड वाला नाउन होता है। तो ये हमारा नाउन है, तो जीरेंड वाला यहाँ पर नाउन होगा, ठीक है ना।
तो एक क्रेविंग है, क्रेविंग यहाँ भी है और क्रेविंग यहाँ भी है। एक है यहाँ पर टू प्लस लिबरेट, तो ये इन्फिनेटिव में टू प्लस we one है जो नाउन की तरह वर्क करता है, तो ये भी आपका एक नॉन फिनाइट वर्ब है, तो आपका टू लिबरेट भी आपका है। तो ये ऑप्शन खत्म, ये ऑप्शन खत्म, ये ऑप्शन खत्म, ऑप्शन आपका डी राइट हो गया। आगे बढ़ते हैं, What kind of a verb, आपको वर्ब का प्रकार पहचान करना है। कहाँ पर, underline word in the given sentence, जो सेंटेंस में अंडरलाइन जहाँ पर किया गया है उस वर्ड का आपको, जैसे इस वर्ड का आपको क्या करना है, वर्ब का पहचान करना है। तो देखिए the weakened link could never be restored, क्या हो गया, द आया है, ठीक ना, अब वीकेंड है, तो क्या लगता है आपको द किसके लिए आएगा, लिंक के लिए आएगा, क्योंकि could never हमारा क्या है, could never be store, ये हमारा मॉडल वर्ब या वर्ब की तरह बोल सकते हैं, ठीक ना। यहाँ पर ये आपका हेल्पिंग वर्ब है और ये आपका रिस्टोर्ड, ये आपका क्या है, मेन वर्ब है, ठीक ना। अब ये लिंक जो है आपका यहाँ पर क्या है, नाउन है, तो नाउन की विशेषता कौन बता रहा है, वीकेंड, ठीक है। नाउन की विशेषता, नाउन की विशेषता कौन बताता है, नाउन की विशेषता बताता है एडजेक्टिव। एडजेक्टिव क्या हो सकता है, एडजेक्टिव हमारा नॉन फिनाइट वर्ब में आपका कौन हो सकता है, पार्टिसिपल होता है, होता है ना पार्टिसिपल, और किस फॉर्म में, तो भी थ्री के फॉर्म में, मतलब पास्ट पार्टिसिपल। तो यहाँ पर देखिए ये फिनाइट वर्ब तो है नहीं, वीकेंड यहाँ पर फिनाइट वर्ब नहीं है, ठीक ना, क्योंकि इस सेंटेंस का हमारा अगर फिनाइट वर्ब होगा तो फिनाइट वर्ब हमेशा मेन वर्ब होता है, तो मेन वर्ब तो हमारा रिस्टोर है, तो ये होगा नहीं। और नॉन फिनाइट वर्ब जीरेंट तो है नहीं, क्योंकि जीरेंट होने के लिए ये यहाँ पर लिंक नाउन है उसका विशेषता बता रहा है, तो ये जीरेंट तो नाउन होता है, तो ये नहीं है। ये हमारा वीकेंड जो है यहाँ पर ये आपका एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है, जो लिंक की विशेषता बता रहा है। किसकी विशेषता बता रहा है, लिंक की। तो नॉन फिनाइट वर्ब और पार्टिसिपल ही हमारा होता है एडजेक्टिव की तरह, तो ऑप्शन सी राइट हो गया, ये गलत हो गया, तो ऑप्शन आपका यहाँ से सी राइट हो गया। आगे बढ़ते हैं, Select the most appropriate option to fill in the blanks, आपको खाली जगह में सही ऑप्शन चूज करके भरना है। जैसे Radha was extremely dash about the welfare of her parent, Radha अपने माता पिता के डैश को लेकर बेहद चिंतित है। नहीं, माँ राधा अपने माता पिता के कल्याण, वेलफेयर मतलब कल्याण को लेकर बेहद, एक्सट्रीमली मतलब बेहद, डैश है, क्या है, तो चिंतित है। चिंतित का आंसर क्या होता है, एनेक्सियस। एनेक्सियस का मतलब होता है क्या, चिंतित। तो A N X I O U S, anxious का जो अर्थ होता है वो होता है चिंता, ठीक है ना। ईगर का देख ले, ईगर का मतलब होता है आतुर, और इम्पेटेंट का मतलब देख ले, इम्पेटेंट का मतलब होता है अधीर, और एक है इंटेंस, इंटेंस का देख ले तो गहन। तो जो राधा है, यहाँ पर जो राधा है वो हर पेरेंट्स मतलब अपने माता पिता के वेलफेयर मतलब कल्याण, तो अपने माता पिता के कल्याण को लेकर बहुत, एक्सट्रीमली मतलब बेहद, एक्सट्रीमली मतलब बेहद क्या है, चिंतित है, तो एनेक्सियस हो जाएगा। तो ऑप्शन आपका राइट सी हो जाएगा। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। Select the most appropriate option to fill in the blanks. आपको खाली जगह में सही ऑप्शन चूज करके भरना है। If you do not return my mother money, यदि आप मेरे, क्या बोल रहा है, यदि आप मेरे पैसे को रिटर्न नहीं करते हैं, ठीक है ना, यदि तुमने, आप भी होता है या तुमने बोलो, यदि तुमने मेरे पैसे नहीं लौटाए तो I will dash you to court, तो तो मैं तुम्हें अदालत, कोर्ट मतलब अदालत में डैश करूँगा, क्या करूँगा, देख लेते हैं। यहाँ पर सारा जो ऑप्शन का, English ऑप्शन का HINDI अर्थ आना चाहिए तभी होगा। तो कैरी का मतलब क्या होता है, कैरी का मतलब होता है ढोना, तो अदालत उसको क्या ढोएगा, नहीं। पुश मतलब क्या होता है, धकेलना, क्या अदालत में धकेलेगा। ड्रैग, ड्रैग का मतलब खींचना, क्या उसको खींचेगा अदालत में। लिफ्ट मतलब उठाना, क्या करेगा अदालत में उसको खींचेगा, यही ना होता है। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से, ड्रैग हो जाएगा, ठीक है ना, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। Select the most appropriate option to fill in the blanks. आपको खाली जगह में सही ऑप्शन चूज करके भरना है। Although I like cat I can not dash one as a pet. Although मतलब हालांकि, ऑल्दो का मतलब क्या होता है, ऑल्दो का अर्थ होता है हालांकि, हालांकि मुझे आए मतलब मुझे बिल्लियाँ पसंद है, हालांकि मुझे बिल्लियाँ पसंद है, I can not, मैं किसी को पालतू जानवर के तो I can not सकता हूँ, मैं वन एज अ पेट मतलब मैं किसी को पालतू जानवर के रूप में नहीं सकता हूँ, डैश मतलब नहीं डैश सकता हूँ। तो क्या होगा, मुझे ठीक है मुझे बिल्लियाँ पसंद है, लेकिन मैं किसी भी जानवर को पालतू के रूप में, पेट मतलब पालतू के रूप में नहीं कर सकता हूँ। तो क्या नहीं कर सकता हूँ, एडप्ट। एडप्ट का मतलब क्या होता है, एडप्ट का मतलब होता है गोद लेना, गोद लेना। मुझे बिल्लियाँ पसंद है लेकिन मैं किसी भी पेट को गोद नहीं ले सकता हूँ, ठीक है। तो आपका एडप्ट सही आंसर हो गया। अवॉइड का मतलब तो होता है क्या, टालना, ठीक है ना। अवॉइड का मतलब टालना। अप्लाई का मतलब क्या होता है, आवेदन करना। अप्लाई का मतलब क्या होता है, आवेदन करना। एग्री का मतलब क्या होता है, सहमत होना। एग्री का मतलब क्या होता है, सहमत। तो ये तो होगा नहीं, तो आपका ऑप्शन क्या हो गया, बी राइट हो गया। Select the most appropriate option to fill in the blanks, आपको खाली जगह में सही ऑप्शन भरना है। He is always restless, he is never at dash with himself. क्या बोला कि वह हमेशा बेचैन रहता है। He is always restless, restless का मतलब क्या होता है, रेस्ट लेस का मतलब होता है बेचैन, और वो हमेशा बेचैन रहता है। He is never at dash with himself, वह कभी भी अपने आप से डैश नहीं रहता, वो अपने आप से डैश नहीं रहता मतलब पीस मतलब शांत नहीं रहता। तो आपका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि अगर आप सीरेनिटी का अर्थ देखोगे तो इसका मतलब होता है, इसका भी मतलब होता है शांति, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर, यहाँ पर विथ आया है, ठीक है ना। अब पीस के साथ हमारा विथ प्रीपोजिशन आता है, विथ के साथ हमारा ये पीस के साथ हमारा विथ प्रीपोजिशन आता है, इसलिए यहाँ पर हम राइट क्या लगाए, पीस लगाए, ठीक है ना। सीरन का भी, सीरेनिटी का मतलब ये शांति होता है। फ्रीडम का मतलब क्या होता है, स्वतंत्रता। और साइलेंस का भी मतलब होता है, साइलेंस का मतलब होता है मौन, ठीक है ना। तो इस तरह से आपके ये ऑप्शन बी राइट हो गया। Fill up the blanks with the correct option, आपको सही ऑप्शन से भरना है। Slow and steady, slow and steady यहाँ पर क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है तो ये क्या लेगा, सिंगुलर वर्ब लेगा। तो यहाँ विंस हमारा प्रेजेंट बता रहा है, विन ये आपका वर्ब का पहला रूप है, है ना। तो <clears throat> यहाँ पर सिंगुलर लेगा ना, वॉन, विन वॉन, विनिंग तो होगा नहीं, वॉन भी नहीं होगा, आपका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्या होगा, सिंगुलर वर्ब लेगा। तो सिंगुलर वर्ब हमारा यहाँ थोड़ा मिस्टेक हो गया, ये तो वी वन होता है, विन जो होता है वर्ब का पहला रूप है, और ये क्या होता है अपने आप में, वर्ब जब पहला रूप में रहे तो वो अपना प्लुरल होता है, प्लुरल फॉर्म में होता है। तो जब लेकिन वर्ब में जब वर्ब में जब एस या ई एस ऐड कर देते हैं तब ना वो हमारा सिंगुलर में आता है, ठीक ना। तो यहाँ विंस के साथ एस लगा हुआ है तो ये आपका सिंगुलर हुआ, ठीक ना, ये नहीं हुआ। तो ये मिस्टेक थोड़ा सुधार कर लेते हैं, ऑप्शन ए राइट होगा। आगे बढ़ जाते हैं, fill up the blanks with the correct option, आपको सही ऑप्शन के साथ यहाँ पर आंसर भरना है। प्रीपोजिशन पर बेस्ड है तो it is dash eight o'clock, तो यहाँ पर अबाउट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, fill up the blanks with the correct option, आपको सही ऑप्शन के साथ यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक्स भरना है। He gave him her answer, no, तो यहाँ पर क्या, he gave him her answer, तो यहाँ पर एक क्रोध की भावना दर्शाया जा रहा है। कैसे भावना हो रही है कि वो अपना जो जवाब दिया क्रोध में दिया, मतलब ऐसा आ रहा है। अब क्रोध को दर्शाने के लिए हम किसको, एक भावना क्रोध जैसा, क्रोध क्या है, सडन फीलिंग होता है, तो ये दर्शाने के लिए हम किसका यूज करते हैं, एक्सक्लेमेशन का, मार्क्स का यूज करते हैं। तो ऑप्शन डी राइट हो गया। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आपको डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में बदलना है, ठीक है ना। जैसे Shiva is very kind to animal, Leena said, Leena ने कहा कि शिवा जो है जानवरों के प्रति बहुत दयालु है, तो लीना सेड हो जाएगा। सेड किस में बदलेगा, यहाँ से सेड बता रहा है कि ये पास्ट टेंस में है, तो जो सेड है वो बदलेगा टोल में, टेल्स होगा ना सेज होगा ना आस्क नहीं होगा, तो ऑप्शन सी हो जाएगा आपका राइट आंसर, क्योंकि सेड जो है पास्ट टेंस में किस में बदलता है, टोल्ड में बदलता है, हमेशा याद रखिए। तो टोल्ड में बदलेगा तो ऑप्शन सी में ही हमारा टोल्ड दिख रहा है, तो ऑप्शन सी आपका राइट हो गया। तो इस तरह से आपके सो बीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बनते हैं English में आपका जो Bihar Deled entrance exam में आने आएंगे, तो वो आपके महत्वपूर्ण बीस क्वेश्चन इस तरह से कंप्लीट होते हैं। तो जो भी बच्चे वीडियो पर पहली बार आए उनको वीडियो पसंद आया तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और नोटिफिकेशन का बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर ले, जिससे कि आगामी वीडियो का आपके पास नोटिफिकेशन पहले पहुंच सके। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। और एक बात आपको बता दूं कि यहाँ पर रीजनिंग, साइंस और English का अभी प्रैक्टिस सेट और प्रैक्टिस सेट कंप्लीट हो चुका है तीनों का, और मॉक टेस्ट, मैं मॉक टेस्ट अभी आपको करवा रहा हूँ रीजनिंग, English और साइंस का कुछ दिन बाद स्टार्ट होने वाला है। तो आपको यहाँ पर कंप्लीट सॉल्यूशन दिया जाएगा सारे सब्जेक्ट का। तो आप चैनल से ज़रूर जुड़िए और अपनी तैयारी को एक अच्छा अंजाम दीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। वीडियो आपको।